अब लोगा दोस प्रहना वार इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करना वालो Samsung Galaxy A73 के बारे में यह अर्थात ऑसम और अभी बात करेंगे इस फोन का एक लॉंग टर्म कितना दिन से यूज़ कर रहे तो इस फोन को एक साल आट मैंने मतलब काफी दिन हो गया इस फोन को और इस फोन का आज क्या रिव्यू है मतलब Samsung का यह होगा मतलब लॉंग टर्म वाला रेजल्ट जैसा कुछ होगा कि लॉंग टर्म में कैसा परफॉर्म करता है मैं इस फोन को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि इस फोन को उठालो मैं यहाँ पर यह दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि Samsung इतना लंबा अपडेट प्रॉमिस तो कर देता है और पैच अपडेट तो देता ही रहता है इधर उधर माहिने दो महिने देड़ महिने में तो उसक तो बाद यह कैसा परफॉर्म करता है इसका बजेट क्या इसे जस्टिफाई करवाता है और यह फोन जो है एस सिरीज का तो यह फोन कैसा है अगर सबसे पहले चालू करते तो यहां पर आपको बोरिला गलास का प्रोटेक्शन फ्रेंड में देखने को मिल जाएगा बैक में आपको पॉलिकर्बनेट अर्थक प्लास्टिक ही जो होता है वही देखने को मिलेगा पर यह जो प्लास्टिक है यह अच्छा है क्योंकि यह थो थोड़ा मैट टाइप का है और यह सैंसिंगा फिनिश ना बहुत सही होता है बहुत ज्यादा सही होता है क्यूंकि दोस्तों फ्रेम है यह थे स्टेलर इसे अगर तोड दियाना तो तेरा बिडियो इससजी बनता है याद रखना है तो मैं बोलना चाहूंगा, जो बात करने के टाइम हो बताऊंगा, रहना दो, अभी यह जो फोन है ना, इस फोन का बाकि वीडियो वीडियो अगर बनाते हो तो देखो बहुत सारे माइक वाइक है, तो बहुत सही है, स्टेरो स्पीकर भी है यहाँ पर, अभी देखो दूस्त काफी ही देखने को मिलता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा हार्च लाइट में, बाकि इस फोन का अगर प्रोसेसर का बात करते हैं, यहाँ पर क्वालकम स्नाप्रेगन 778G देखने को मिलता है, जो कि मेरे इस आप से काफी स्टेबल प्रोसेसर है, 700 सेरी का हुआ करता था तो कैमेरा देखो गाइस, यहाँ पर आपको 108 MP, OIS को साथ देखने को मिलता है, और एक अल्ट्रावाइट देखने को मिलता है, 12 MP का बाकि पांच-पांच का दो इमोशनल सपोर्ट चार-चार कैमेरा है, जब ऐसे वीडियो बनाता हूं तब मतलब ऐसे कन्फ्यूजा जाता पर यहाँ पर आपको 4K 60 EPS पर रेकॉर्ड नहीं होता, यह बहुत वाहियात लगा मेरे को, 4K 30 EPS में रेकॉर्ड होता है, BGMI गेम जो वह 60 EPS में चलता है, ठीके, तो 90 EPS होना चाहिए था, 40,000 के बजट के हिसाब से, बाकि यहाँ पर सब को सही मिलता है, बाकि दोस्तों द तो 40,000 के फोन के हिसाब से कुछ extra wireless charging वर्जिंग भी नहीं है, तो अगर यह फोन लेना होगा ना, तो मैं इस तरह का फोन में A-Series का जो होता है, F-Series का, M-Series का, मैं recommend नहीं करता लोगों, अगर आपके पास, मतलब 20,000 के नीचे शायद recommend कर भी दूँ, पर इतना जादा नहीं बना है, तो दोस्ते यह जो फोन है ना, इस फोन में हम अगर एडिट कोशिश करते है, Power Director से, Kind Master से, या फिर किसी भी Premium Rush है, कोई भी जो एडिटिंग एप है, यह एडिट समाल नहीं पाएगा, बहुत ही मतलब धीमा हो जाएगा, एडिट या फिर रेंडर नहीं हो पा अगर आपको Samsung का फोन लेना है, तो मैं आपको इतना recommend करूंगा कि अगर आपके पास 30,000 है, S21 FE देख लीजे, अगर आपके पास 40,000 है राउंड है, तो S22 5G देख लीजे, S23 FE देख लीजे, यह सारे फोन्स आप देख सकते हो, पर यह जो A series का फोन है, Samsung का एक ही series जो है, व या फिर कोई भी series जो हो गया, 40 के उपर प्राइस जाता है, 30 के उपर प्राइस जाता है, मैं recommend नहीं करता बिल्कूल भी, तो बाकी मेरा clear cut opinion जो है, वह आप लोगों को अगर अच्छा लगा है, तो भाई, चैनल को सब्स्राइब करके बिल आइकन बजा दीजेगा, और इस वीडियो को share कर दीजेगा, जो लोग Samsung का phone लेने का planning करें उन लोगों को, खेर, तब तक के लिए धन्यवाद,